तो क्या इस साल का कंपार्ट एग्जाम हार्ड होने वाला है? इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका इस साल का compartment exam का लेवल क्या रहेगा। अगर मैं नॉर्मली compartment exam के पासिंग परसेंटेज की भी बात कर रहा हूं तो कंपार्टमेंट में पासिंग परसेंटेज बोर्ड्स के पासिंग परसेंटेज के आसपास ही होता है। जनरली कंपार्ट में सिर्फ और सिर्फ वही बच्चे फेल करते हैं जो कि कंपार्ट का पेपर पूरी तरह पूरी ब्लैंक छोड़ के आते हैं। एक स्मॉल टिप दूंगा कि अगर तुमको कंपार्टमेंट में एक्चुअली पास करना और तुम्हारी लेवल उस तरह की, की पढ़ाई नहीं हो पा रही है, फिर भी तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है and you are going to give up, एक चीज याद रखना कि तुम थ्योरेटिकली बहुत अच्छे से उस चैप्टर को पढ़ लो एक्सेप्ट मैथ्स। मैथ्स में कंपार्ट लगा है तो तुम भाई कैलकुलस छुड़ा के सारे सब्जेक्ट पढ़ लो, ठीक है, हो जाएगा कैलकुलेट के अलावा, कैलकुलस के अलावा सारे चैप्टर करके। बट अगर उसके अलावा तुम्हारा कोई भी सब्जेक्ट है उसको थ्योरेटिकली इस लेवल पे क्लियर कर लो कि तुम्हारे पास वर्ड्स हो जाए, तुम्हारे पास सेंटेंसेस हो जाए, जिससे कि तुम अपना पूरा पेपर भर पाओ। इवन if you fill, मतलब तुम अगर मैक्सिमम अमाउंट ऑफ अपना पेपर फिल कर देते हो तो तुम्हारा इजीली कंपार्ट निकल जाता है। कंपार्ट में अगर मैं क्वेश्चन लेवल की बात करूं तो वो जनरली यही देखा जाता है कि आपके बोर्ड्स लेवल का हो, और ज्यादातर केसेस में, मेजॉरिटी केसेस में it is always below the boards level, यानी बोर्ड्स में जैसे क्वेश्चन आए थे, बट पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा। मतलब अगर बोर्ड्स में थ्योरेटिकल क्वेश्चन का जो परसेंटेज था वो ज्यादा था, न्यूमेरिकल्स का कम था, the same thing will be followed in compartment also. मैं बता दूं कंपार्टमेंट के पेपर्स ऑलरेडी तैयार हो जाते हैं बोर्ड्स के समय ही, क्योंकि उसको बिल्कुल सेम लेवल पे सेम एजुकेटर्स जो रहते हैं उनके साथ बनाते हैं जो क्वेश्चन पेपर, उनके साथ ही उसको तैयार किया जाता है। अगर आपको थोड़ी सी हेल्प चाहिए, थोड़ी सी हिंट चाहिए, तो उसके लिए मैं आपको कहूंगा कि आप कंपार्टमेंट के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उसको देख सकते हो, वो जनरली अवेलेबल होता है, लिखा रहता है cbse compartment exam 2020, 2019, 2018 ऐसे करके बगल में क्वेश्चन के लिखा रहेगा, ठीक है। वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप सभी को यह भी बता दूं कि आप लोगों का अभी CLAT Assure Unacademy आपके लिए लेके आई है, जिसमें कि अगर आप कोई भी Iconic subscription या फिर वन ईयर से ज्यादा का अगर आप Plus subscription लेते हो और अगर आपका CLAT 2024 में नहीं होता है तो we are going to give you free subscription for your CLAT 2025, यानी कि आपको बिल्कुल फ्री एक्सटेंशन मिल जाएगा in your CLAT next exam, ठीक है। और तो और मैं बता देता हूं आपको ये चीज कि आप सभी लोगों के लिए all India CLAT free scholarship mock test हो रहा है, जिसके थ्रू आप लोग यार बहुत सारे स्कॉलरशिप जीत सकते हो वर्थ रुपीज 1.25 करोड़। और तो और आप चेक भी कर सकते हो कि आप स्टैंड कहां पे करते हो, क्योंकि ये ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है तो यहां पर सारे बच्चे बैठेंगे। इसके अलावा आप लोगों के लिए CLAT प्रिंटेड मॉक टेस्ट जो है वो अवेलेबल करा दिए गए हैं, जो कि आपको Iconic और Plus subscription जो 12 मंथ से ज्यादा रहेंगे उस पर मिल जाएंगे, जो कि प्रिंटेड मॉक्स है और आपके घर पर डिलीवर हो जाएंगे, which is 10 sectional mocks and 10 full length mock, ठीक है। साथ ही मैं बता दूं कि जितने भी बच्चे हैं जो कि टेस्ट सीरीज देते हैं अनअकैडमी के, आप लोगों के लिए हम लोग काफी सारे फ्री टेस्ट सीरीज लेके आते हैं, जिसमें कि मैं आपको बता दूं कि इस बार यार फ्री की संख्या थोड़ी सी कम है, क्योंकि हर बार हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ फ्री टेस्ट सीरीज आप लोगों को दिए हैं। इस बार अगर आप Plus यूजर है तो आपके लिए काफी सारे काफी सारे टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुके हैं और फ्री यूजर के लिए भी दो टेस्ट सीरीज है, जिसका आप देख सकते हो स्क्रीन पे, ये कैलेंडर है कि कब कौन सा टेस्ट सीरीज आपका होगा।
और तो और आप लोगों के लिए बहुत सारे बैचेस लॉन्च किए गए हैं फॉर योर CLAT 2024, जिसमें कि आपके लिए level up for CLAT batch हुआ है, जिसमें आप CLAT, एलेट, स्लैट, एलसैट, एमएचसीईटी कुछ भी दे रहे हो 2024 तो आप उस बैच से कर सकते हो with the top educators. Also मैं आपको बता दूं कि आपके लिए एस लीगल बैच जो कि है बिगिनर बैच फॉर CLAT 2025 और साथ ही में मिशन बैच 2025 जो कि है integrated batch for CLAT and board, जिसमें आपको दोनों चीजें क्लैट्स और बोर्ड दोनों पढ़ाया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं ये सारे टॉप एजुकेटर्स ने मिलकर आपके लिए इतने बेहतरीन बैचेस यूज किए हैं। और अगर आपको मैं बता दूं कि आप इन बैचेस का एक्सेस कैसे कर सकते हो तो आप subscription ले सकते हो using the code PDNS10 for the better discount, मतलब इसमें बहुत ज्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलो फटाफट, all links are given in description box, जाओ फटाफट और सारे ऑफर्स को ग्रैब कर लो क्योंकि ये बेस्ट मौका है। अब चलो चलते हैं वीडियो में आगे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, compartment exam के इस साल के अगर लेवल की बात करें तो दैट विल बी ईजी, मैं एकदम क्लियर कट बोल रहा हूं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग एकदम मजे में यार चिल मार रहे हो कि हाँ कंपार्टमेंट तो इजी होने वाला है और अब तो हो जाएगा काम, तो नहीं। मैंने compartment exam पे एक strategy वीडियो डाली है इसी चैनल पे, जाके एक बार जरूर चेकआउट करना, जिसमें कि मैंने बताया है कि compartment exam कैसे होंगे, compartment exam जो है उसके लिए आप प्रिपरेशन कम से कम समय में कैसे कर सकते हो। प्रायोरिटाइज करना सीख जाओ अभी से ही चीजों को कि तुमको कैसे तैयारी करनी है अपने compartment exam की। सबसे पहली बात है ये कि compartment exam अगर आपका लगा है तो मैं आपको बता दूं passing percentage will be higher, question level will be easier. But question level तभी ईजियर लगेगा अगर आप उसे जेन्युइनली पढ़ रहे हो, अगर आप जनरली उस पर टाइम दे रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन पे आपको टाइम देना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एट दिस पॉइंट। अगर आप क्वेश्चन को समझ पा रहे हो, एक चीज बता देता हूं, थ्योरी को 70% प्रायोरिटी पे रखो, 30% क्वेश्चन को प्रायोरिटी पे रखो, यानी 30% आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, बाकी 70% टाइम आप अपना सिर्फ थ्योरी पे दो, क्योंकि मैं बताता हूं कि क्वेश्चन जनरली ऐसे ही आएंगे जिसको आप सिर्फ और सिर्फ थ्योरी पढ़ के भी आराम से क्लियर आउट कर सकते हो। क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे आएंगे कि आपने थ्योरी पढ़ी और आप उसका आंसर कर सकते हो, ठीक है। एक बात बता देता हूं, कंपार्टमेंट में सक्सेस रेट लगभग ज्यादा ही रहता है, लेकिन वो टोटली डिपेंड करता है कि बच्चे ने उसकी तैयारी और उसके प्रिपरेशन किस लेवल पे करी है। एक चीज बता देता हूं, अगर एक्चुअली में compartment exam को कनकेयर करना है, मतलब कि एकदम compartment exam निकल ही जाए ऐसा सोच रहे हो ना, तो अपना पूरा का पूरा टाइम दे दो अभी से, ठीक है। अभी के टाइम वी कांट प्रोक्रेस्टिनेट, हमें दूसरा मौका मिला है बहुत मुश्किल से, और अभी अगर हम प्रायोरिटी सिर्फ पास होने को रखेंगे तो हमसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। प्लीज अपने प्रायोरिटी को पास होने पे मत रखो, पास होने से ऊपर का सोचो और सोचो कि तुम स्कोर करो। इवन इफ अगर तुम 50 मार्क्स भी ले आओगे ना 70 में, 50 मार्क्स में बोल रहा हूं, और 30 मार्क्स जो तुम्हारा प्रैक्टिकल का मिला है, अगर दोनों में मिला लेता हूं एक सब्जेक्ट का, तो बनता है 80 marks, which is equivalent to around 16%। 16% तुम्हारे टोटल स्कोर में बढ़ जाएगा। अगर तुम कंपार्टमेंट जिस सब्जेक्ट में लगा है उसका सारा मार्क्स बाहर निकाल लो, तो जो अभी उसके हटा के जितना परसेंटेज बन रहा है ना, उसमें 16% और एडअप हो जाएगा, जो कि एक बहुत बड़ी बात होती है। और 50 स्कोर करना 70 में बहुत आसान है, तुम्हारे पास सफिशिएंट टाइम है टू स्टडी ए सब्जेक्ट, और दिन से रात एक सब्जेक्ट पढ़ोगे तो इजीली कवर अप भी कर लोगे।
दो दिन भी एक चैप्टर को दोगे ना यार, तब भी अभी से कवर अप हो जाएगा अगर एकदम जेन्युइनली और ऑनेस्टली उसके पीछे काम करोगे तो। तो कंपार्टमेंट के लिए डरो मत और ये मत सोचो कि तुमको सिर्फ और सिर्फ उसमें पास होना है। कंपार्टमेंट में स्कोर करने का सोचो। और जो सबसे मेजर अपडेट है वो यही है कि compartment exam will be moderate level, वो बिल्कुल बोर्ड लेवल का ही होगा या फिर उससे नीचे ही होगा, उससे टफ नहीं होगा। ये मत सोचो कि तुम्हें दूसरा मौका मिला तो तुम्हें टफ एग्जाम लिया जाएगा, ऐसा नहीं होता है। इस भ्रम से बाहर आ जाओ जो कि तुम्हें बाकी के यूट्यूबर्स बता रहे हैं, ठीक है। I hope कि तुम्हें सुन के ये थोड़ा अच्छा लगा होगा। मेक श्योर करना वीडियो को लाइक कर देना, compartment exam की strategy जरूर से देख लेना, ठीक है। अगर ड्रॉप लेने का प्लान है तो उस पर भी एक वीडियो डाल रखी है, चेकआउट कर लेना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर, पीस, जय हिंद, वंदे मातरम।